वरंगलोनी बद्रकाली आलेमलो प्रदानी नरेंध्र मोदिकी आर्चकलू पूर्ण कुम्बम्तो स्वागतम पलिक्यारू पलू अभिवरुद्धी कारेक्र मालनु प्रारम बिंचेंदु कु प्रदानी इरोजु उदियं नगरहानी की चेर कुण्नारू इक्रममलोनी आयन बद्रकाली अम्मवारनी दर्शिंच कुण्नारू सुमारू पदी निमिशाल पाटू अम्मवारिकी प्रत्येक पूजलू चेसिन अनंत्रम् प्रदानी मोदी आर्स आन्स साइन्स कॉलेजी मैधानानी की बयल्दरी विल्ल्यारू प्रदानी राकसंदर्बंग अम्मवारिकी प्रत्येकंग प्रसादालू तयारु चेसिन अर्चकुलू वाटिनी प्रदानी की आंध चेसि आचिर्वदीन्च प्रदानी मोदी पर्येटेन नेपध्यम्नो वरंग लो पोलिस लू 1344 गू सेक्षण अमलु चेसारू सुमारू 3.5 अंदल मंदी पोलिस लतो भारी बदरत एर पड़ चेसारू तेल्लवारु जामुनुँचे सिटीलो पहारा पेंचारू होटल लतो सहा अन्नी दुकानालो मूसिवेंचारू प्रदानी पर्याटिंचे रूटलो ट्रोफिक नू मल्लेंचन पोलिस लू आ मार्गमलो कट्टु दिटमेन बदरत एर पड़ चेसारू प्रदानी मोधिनी स्वागतिन चेंदुकु तलंगान मुक्यमंत्री केसिया राकपोटमपै बीचेपी तलंगान देक्ष्डू केंद्रमंत्री किशनरेडी स्पन्दिस्तू प्रदान मंत्री राष्ट परियर्ट नकु वच्चन ए संधर्भम लोनु सीयम केसिया रालेदनी गुर्तु चेसारू आयनकु मुकम चल्लकने प्रदानीनी कल्सको लेदनी विमर्शिंचारू प्रदानी टूर्नु बियारेस पार्टी बहिश्करिंचनत मात्राना पोये देम लेदनी किशनरेडी तेलची चेप्यारू तेलंगणा प्रजलन दरीकी ना अभिनन्दनु लू तेलंगणा की गवर्नर तमिल साइस सौंदर राजन जी केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गड़करी जी जी किशन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महनुभाव और तेलंगणा के मेरे भाईयों और बहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगणा राज भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोकों का योगदान हमेशा बहुत बड़ा रहा है तेलुकू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विख्षिद भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दशक में हमारे पांस एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डियन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर कर दो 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 है